आप देख रहे हैं Ek Nayee Zindagi.
Good morning दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Ek Nayee Zindagi के आज के प्रोग्राम में।
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, Ek Nayee Zindagi में आपका स्वागत है और आज के इस खास एपिसोड में we welcome you.
Yes indeed, आज का एपिसोड बहुत खास है दोस्तों, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं आज है फोर्टीन फरवरी यानी कि valentines day. दुनिया भर में लोग valentine's day सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो आज Ek Nayee Zindagi प्रोग्राम में दोस्तों आप और हम मिलकर we will celebrate love.
Yes Rebecca, the reason we are celebrating love is because Bible celebrates love. दोस्तों, क्या आप जानते हैं शास्त्र में पाँच सौ से भी ज्यादा बार प्रेम इस शब्द का जिक्र किया है, और वो इसलिए क्योंकि हमारा परमेश्वर प्रेम से भरा हुआ है। और सिर्फ प्रेम से भरा हुआ नहीं, हमारा परमेश्वर, शास्त्र कहता है हमारा परमेश्वर ही प्रेम है।
या इनफैक्ट कहा जाता है कि the Bible is God's love letter to us.
Yes
और वाकई दोस्तों, जैसे राहुल ने कहा, गॉड is love, वही प्रेम का स्रोत है। तो अगर आज हमारे जीवन में प्रेम की कमी है, शायद हमारे रिश्तों में खटास है, और आज इस पूरे महीने जैसे कि हम परिवार के बारे में बात कर रहे हैं, parenting के बारे में बात कर रहे हैं, अगर बच्चों और माँ बाप के रिश्तों के रिश्ते के बीच में कमी, प्रेम की कमी है, कोई मनमुटाव है, तो क्यों ना हम परमेश्वर के पास आएँ और उनसे हम प्रेम पाएँ।
यस दोस्तों, हमारी यही प्रार्थना होगी कि आज आप प्रेम को नए तरीके से, नए सिरे से जानेंगे, चखेंगे, अनुभव करेंगे और दूसरों से भी आप बांट पाएंगे।
तो आइए दोस्तों, इस समय हम आगे बढ़े और आज हम खास आपके लिए एक बहुत ही ब्यूटीफुल मैशअप लेकर के आए हैं। ये मैशअप है परमेश्वर के प्रेम के बारे में और ये खास पेशकश आपके लिए लेकर आए हैं हमारे C B N producer Rocky John Peter.
मेरा मसीह प्यारा मसीह, लाखों में मेरा प्यारा मसीह, मेरा अकेला सहारा वही। मेरा मसीह प्यारा मसीह, लाखों में मेरा प्यारा मसीह, मेरा अकेला सहारा वही, मेरा मसीह। प्यार मैनू मेरे खुदा, दे के रूह पाक मेरा दिल भरिया। कीता प्यार मैनू मेरे खुदा, दे।
के रूपाक मेरा दिल पड़ेया। Hallelujah, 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 hallelujah. शून्य से लेके तूने मुझे रच लिया अपने ही रूप में, प्रेम किया है अनंत प्रेम से, दिया पुत्र मेरी मुक्ति के लिए। अनोखा प्यार है तेरा, करूँगा स्तुति तेरी मैं सर्वदा। अनोखा प्यार है तेरा, करूँगा स्तुति तेरी मैं सर्वदा। दिल मेरा ले ले प्यारे यीशु, तूने इसे बनाया है, इसमें तू अपना घर बना ले, जिसके लिए ये बनाया है। दुनिया की सब चीजें निकाल कर इसे पाक और साफ कर, दुनिया की सब चीजें निकाल कर इसे पाक और साफ कर।
गंदगी गुनाहों की धोकर उस खून से जो बहाया है, दिल मेरा ले ले प्यारे यीशु, तूने इसे बनाया है।
यीशु का प्यार हमें मिला है, हमारा दिल उससे भरा है। यीशु का प्यार हमें मिला है, हमारा दिल उससे भरा है। अब हम गाएंगे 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 hallelujah, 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 hallelujah.
Wow, thank you very much choirs. That's such a beautiful way to celebrate love. अलग अलग भाषाओं में अलग अलग गीतों के द्वारा हम एक ही बात को दोहरा रहे हैं और वो है कि परमेश्वर प्रेम है और वो हमसे प्रेम करता है।
वाकई में काफ़ी कविताओं में कवियों ने कहा है कि प्रेम अपने आप में एक भाषा है।
हम्म जी बिल्कुल दोस्तों, और आप भी अपने लव्ड वंस को दिखा सकते हैं कि आप उनसे प्रेम करते हैं, that you care about them, that you are concerned about them. और आप भी उन्हें एक बहुत ही खूबसूरत गीत गिफ्ट कर सकते हैं, डेडिकेट कर सकते हैं। और ऐसा करने के लिए आप हमारी वेबसाइट को विजिट करें और हमारा एड्रेस है C B N India dot O R G slash C B N special offers.
Yes, ऐसा ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। आप जानते हैं इस पूरे महीने हम परवरिश और parenting पर फोकस कर रहे हैं। आज दोस्तों क्योंकि लव हमारा सेंट्रल थीम है, आज हम बात करेंगे फाइव लव लैंग्वेजेस के बारे में। हमारे बच्चों का क्या लव लैंग्वेज है, उसे हम कैसे पहचान सकते हैं। इसी पारिवारिक थीम में हम लव को भी शामिल कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, और साथ ही हम एक प्रेम पर आधारित बहुत ही खूबसूरत सच्ची कहानी भी देखेंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद।
Precaution is better than cure. आप खुद को बचाइए, आपके साथ कुछ भी नहीं होगा। Avoid sharing your email address, password, mobile numbers. Don't share O T Ps.
अगर हम ऑनलाइन अपनी कोई भी पोस्ट या तो उस पर हमें मीन कमेंट्स आते हैं, हरासमेंट होता है, तो अगर कोई चीज़ हमें हार्म कर रही है या हमें नहीं पसंद आ रही है तो हम उसको ब्लॉक कर सकते हैं और उसे इग्नोर कर सकते हैं।
हमें ट्रस्ट करना छोड़ना होगा। जैसे हम ट्रस्ट कर लेते हैं किसी पे भी, अननोन नंबर आ गया कि आपका अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। किसी लिंक पे ट्रस्ट नहीं करना है, किसी कॉलर पे ट्रस्ट नहीं करना है।
हर अच्छे और बुरे काम के पीछे हम खुद होते हैं। हमें यही चीज़ को ध्यान देते हुए एडल्ट कंटेंट से दूर रहना है और जितना हो सके अपने ब्रेन को सही डायरेक्शन में लेके जाना है।
Welcome back दोस्तों, आज valentine's day पर हम Ek Nayee Zindagi प्रोग्राम में प्रेम के बारे में बात कर रहे हैं। हम जान रहे हैं कि परमेश्वर प्रेम है, वो प्रेम का स्रोत है।
यस दोस्तों, अगर हमें प्रेम की परिभाषा समझनी है तो हमें परमेश्वर को जानना बहुत ज़रूरी है। इनफैक्ट शास्त्र ये भी कहता है रिबेका कि अगर कोई प्रेम नहीं करता तो वो परमेश्वर से नहीं जन्मा है, और अगर कोई प्रेम करता है तो वो परमेश्वर को जाना है और परमेश्वर से ही उसकी ईजाद हुई है।
हम्म ये ये जी, that is so beautiful. और दोस्तों, ऐसी एक बहुत खूबसूरत कहानी हम आपके लिए लेकर आए हैं और आज हम आपको मिलाने जा रहे हैं अमूल्या शारन जॉर्ज से, जिनका बचपन बहुत मुश्किलों से भरा हुआ था।
ये कैसे परिवार में पली बड़ी जहां इनके पिता शराब पीकर बुरा व्यवहार करते थे, यहाँ तक कि हिंसात्मक व्यवहार भी करते थे। इसका अमूल्य के मन पर और जीवन पर बुरा असर हुआ। आइए इनकी नफरत, दर्द और प्रेम से भरी कहानी हम देखें।
अमूल्य का बचपन कठिनाइयों से भरा था। उनके पिता एक शराबी थे और उनकी मां को लगभग हर दूसरे दिन पीटते थे। ये उसे आघात और चोट पहुंचाता था।
Now, as a child, we didn't know why he was so angry.
एक बच्चे होने के नाते मुझे नहीं पता था कि वो क्यों इतना गुस्से में रहते थे और वो आकर माँ को बहुत बुरी तरह से मारते थे।
So he came, her black and and I, as a child, I tried to protect my brother.
एक बच्चा होने के नाते मैं अपने भाई की रक्षा करने की कोशिश करती थी और कई बार उनके जाने के बाद मेरी माँ नीचे पड़ी हुई होती थी, पूरे दीवार पर खून के छींटे होते थे, मुझे उन्हें साफ करना होता था।
And then after he left, my mom was just lying there, and the blood that was splattered on the wall, I had to clean.
अमूल्य अपने दुखद अनुभवों को अपने किशोर अवस्था के सालों में ले गई। तब तक वो तेज मिजाजी, अपमानजनक, असभ्य और विद्रोही बन गई थी। उसकी बाहरी कठोरता के नीचे उसके गहरे छुपे हुए जख्म थे।
Because of what I had seen in my own home, in my own family, I absolutely hated men.
अपने ही घर में, अपने ही परिवार में मैंने जो कुछ देखा था उसकी वजह से मैं पुरुषों से बिल्कुल नफरत करती थी।
Uh, the only person probably I loved at that time was my brother and other brother eventually.
मैं उस समय एकमात्र व्यक्ति से प्यार करती थी और वो था मेरा भाई और दो अन्य भाई जो बाद में आए थे। तो आ, मुझे पुरुषों पर भरोसा नहीं था और मैं पुरुषों के साथ बिल्कुल भी रहना नहीं चाहती थी।
So, um, so yes, I did not trust men. I did not want to be around men at all.
इस बीच घर की परिस्थिति बिगड़ गई और अमूल्य के माता पिता तलाक के कगार पर पहुंच गए। अपनी लड़ाई लड़ते लड़ते तंग आकर एक दिन अमूल्य ने खुद को कमरे में बंद कर लिया।
कि उस वक्त मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड थी।
I was so depressed, like I, I think that was the worst time in my life at that time.
मुझे लगता है कि वो समय मेरे जीवन का सबसे बुरा समय था। मुझे लगने लगा था कि मेरा जीवन जीने के लायक ही नहीं है, जहाँ कभी कोई भी मुझे नहीं चाहेगा।
My life is not worth living, where nobody would want me.
उस समय अमूल्य ने एक बाइबल देखी। हालांकि उनका जन्म एक मसीही परिवार में हुआ था, लेकिन अपने घर के माहौल के कारण वो अपने विश्वास के साथ संघर्ष कर रही थीं। लेकिन उस दिन अमूल्य ने बाइबल पढ़नी शुरू की।
मेरी नज़र जरमाया उनतीस ग्यारह पर पड़ी और इस वचन ने मुझ में आत्मविश्वास के विषय में एक बहुत ज़रूरी बात बताई, मुझे शांति दी, क्योंकि ये वचन कहता है कि क्योंकि मैं अपनी उन योजनाओं को जानता हूँ जो तुम्हारे लिए हैं, तुम्हारे लिए मेरी अच्छी योजनाएं हैं।
I went to Jeremiah forty-nine eleven, and this verse spoke so much of confidence. It spoke so much of comfort over me because for I know the plans, plans not to harm you, but plans
मैं तुम्हें चोट पहुंचाने की योजना नहीं बना रहा हूँ, मैं तुम्हें आशा और उज्जवल भविष्य देने की योजना बना रहा हूँ।
plans to be good for you. And it says that when you call on me,
और वो वचन कहता है कि जब तुम मुझे बुलाओगे तो मैं तुम्हें उत्तर दूंगा।
I mean, nothing could have felt more real in that moment than that word.
मेरा मतलब है कि उस वचन से ज़्यादा वास्तविक उस क्षण में मैंने कुछ महसूस नहीं किया।
And that word just started to bring, uh, life back again, you know, hope back into my life.
और उस दिन के बाद से उस वचन से मेरे जीवन में फिर से आशा जैसे लौट आई थी।
अमूल्य ने जीवन को नए सिरे से शुरू किया। ये वो समय भी था जब उसे एक नए चर्च से मिलाया गया था। अमूल्य चर्च कोरियोग्राफी टीम का हिस्सा बनी। आराधना के गाने और नृत्य उसके दिल को स्पर्श कर गए।
मुझे अभी भी याद है कि हम मंच पर ये गीत गा रहे थे और मैं टूट गई थी और मैं नाचते हुए मंच पर रो पड़ी, क्योंकि मैं सोच रही थी कि परमेश्वर कौन है और अभी भी जिस तरह से वो हमें प्यार करता है, उसने मुझसे मेरे सारे दुखों को ले लिया और मुझे खुशियां दे दी।
समय के साथ अमूल्य में वास्तविक परिवर्तन आए।
मेरे परिवार ने ये देखना शुरू कर दिया कि ठीक है, मैं ज़्यादा अशिष्ट नहीं हूँ, मैं जवाब दे रही हूँ, मैं ज़्यादा कठोर नहीं हूँ। मेरी दोस्तों ने ये नोटिस करना शुरू कर दिया कि ये पहले जैसी नहीं है, जिस तरह से ये बात करती है कुछ तो अलग है और इसके चेहरे पर हमेशा एक मुस्कुराहट भी रहती है।
आखिरकार अमूल्य के माता पिता का तलाक हो गया। हालांकि उसने अपने पिता के साथ उस पीड़ा के बारे में अकेले बातचीत की जिससे वो गुजरी थी।
अगर परमेश्वर वास्तव में हमारे प्रति वो प्यार नहीं दिखाते हैं तो मुझे नहीं लगता कि मैं अपने पिता के प्रति वो प्यार और माफ़ी दिखा पाती। और सभी बातचीत के बाद मैंने अपने पिता से बात की, हमने हाथ मिलाया और प्रार्थना की, और मुझे लगता है कि वही वो पल था जिसने मेरे लिए सब कुछ बांध दिया।
एक और क्षेत्र था जिसमें अमूल्य संघर्ष कर रही थी, वो था पुरुषों पर भरोसा कर पाना। यहां भी परमेश्वर ने उसकी मदद की।
अगर मैं कहती हूँ कि मैं एक ईसाई हूँ और मुझे यीशु पर विश्वास है तो मुझे प्यार करना होगा जैसे वो बिना किसी बाधा के प्यार करते हैं। बीती बातों को पीछे छोड़कर मुझे आगे निकलना होगा। और मैं सोचती हूँ कि यही सब सोचकर मैं पुरुषों में एक बार फिर से विश्वास जता पाई।
आज अमूल्य हाली सैमुअल से विवाह करके आनंदित है। अपने मन को नया करने और उसे एक नया इंसान बनाने के लिए अमूल्य ईश्वर की आभारी है।
मैं अपने जीवन को ब्यूटी फ्रॉम एशेस के रूप में वर्णित करूंगी। राख मेरे अतीत की, राख मेरे सभी दर्दों की, उस पीड़ा की, उस अफसोस की, लेकिन परमेश्वर ने इसे सुंदरता में बदल दिया है। इसलिए मैं आज भी खड़ी रहकर इस बारे में गवाही दे सकती हूँ।
Amulya, thank you so much for your story. बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर एंड I am sure हमारे दर्शकों ने आपकी कहानी सुनकर बहुत आशीष पाई है। आपने बहुत सही कहा कि परमेश्वर बिना किसी बाधा के प्रेम करते हैं और हमें भी बिना किसी बाधा के एक दूसरे से प्रेम करना है।
बिल्कुल अमूल्य, आपने परमेश्वर के अमूल्य वचन को जाना, पढ़ा और आपका जीवन परिवर्तित हुआ। आपने परमेश्वर के प्रेम को अनुभव किया। दोस्तों, यही प्रेम यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर ने हमें और आपको दिखाया है।
दोस्तों, हम भी इस प्रेम को स्वीकार करें और अपने परिवार में, अपने बच्चों के साथ, बच्चे माँ बाप के साथ, एक दूसरे के साथ हम इस प्रेम को प्रकट करें।
यस yes, दोस्तों, इस पूरे महीने हम परिवार पर गौर कर रहे हैं, फैमिली और parenting पर हम तवज्जो दे रहे हैं। आज हमारा जो थीम है, जो लव बेस्ड है, वो है कि कैसे हम अपने बच्चों के लव लैंग्वेजेस को जानें। शायद लव लैंग्वेज ये शब्द आपने पहली बार सुना है।
ये इंट्रोड्यूस किया है गैरी चैपमैन ने, एक लेखक है जो शास्त्र से बहुत प्रेरित हुए और उन्होंने एक किताब लिखा। उन्होंने कहा कि हर इंसान, चाहे वो छोटा है, बड़ा है, काला है, गोरा है, किसी भी देश का है, उन्होंने कहा कि पांच ऐसे प्रेम की भाषाएं हैं जो इंसान समझता है, महसूस करता है, और इनमें से शायद आपकी कई भाषाएं होंगी। हम चाहते हैं आप भी फाइंड आउट करें आपके बच्चों की इनमें से कौन सी भाषा है। चलिए इन भाषाओं को देखते हैं। सबसे पहला है टच। जब हम किसी को प्यार से छूते हैं, गले लगाते हैं, स्नेह से एक मां अपने बच्चे को सहलाती है, वो है पर्सनल टच, है ना। इससे प्यार महसूस होता है। दूसरा है अप्रिसिएशन। जब हम किसी की तारीफ करते हैं, बढ़ाई चढ़ाई नहीं, लेकिन वाकई में हम किसी की तारीफ करते हैं। जैसे हमने देखा परमेश्वर के वचन में, परमेश्वर ने खुद अपने पुत्र से कहा, ये मेरा पुत्र है जिससे मैं बहुत प्रसन्न हूं, जिससे मैं प्रेम करता हूं। ये हुई ना तारीफ वाली बात। एक माता पिता होने के नाते ये बहुत जरूरी है कि आप अपने बच्चों की तारीफ करें। तीसरा है तोहफा। तोहफा किसको अच्छा नहीं लगता है ना, हम सबको अच्छा लगता है, लेकिन कभी कभी हम तोहफा इसलिए देते हैं क्योंकि हम किसी से बहुत प्यार करते हैं। तो तोहफा अपने आप में एक प्रेम की परिभाषा है। चौथा है समय। जब हम किसी को क्वालिटी टाइम देते हैं तो वो भी अपने आप में एक प्रेम की परिभाषा है। और पांचवा है एक्ट्स ऑफ सर्विस। इसका मतलब जब हम किसी के लिए कुछ सेवा करते हैं, जिसे परमेश्वर ने, यीशु मसीह खुद कहते हैं कि मैं सेवा पाने नहीं सेवा करने आया। उस क्रूस पर उन्होंने अपनी जान दी और इंसान, मनुष्य जाति की सेवा की, उन्हें पाप से छुटकारा दिया। दोस्तों, ये पांच भाषाएं हैं प्रेम की। एक खूबसूरत वचन मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूं, एक ऐसे अध्याय से जो प्रेम का अध्याय कहा जाता है। एक कुरिन्थियों का तेरहवां अध्याय, तेरहवां वचन। आइए देखते हैं ये वचन हमसे क्या कहता है। One Corinthians chapter thirteen verse thirteen कहता है, अब ये तीन, विश्वास, आशा और प्रेम, ये तीनों स्थायी है, किंतु इनमें सबसे ऊपर है प्रेम। देखा दोस्तों, शास्त्र साफ रीति से कहता है सबसे ऊपर प्रेम है। परमेश्वर ने हमें अपना प्रेम दिखाया है। हम माँ बाप होने के नाते अपने बच्चों को प्रेम दिखाएं।
दोस्तों, अगर आप अपने रिश्ते में किसी चैलेंज का सामना कर रहे हैं, एज पेरेंट्स एंड चिल्ड्रन, अगर कुछ चैलेंजेस हैं जिनका आप सामना कर रहे हैं, शायद कोई मनमुटाव है, कड़वाहट है, शायद आदर नहीं है, तो क्यों ना आप प्रेयर रिक्वेस्ट हमारे साथ शेयर करें। आप C B N prayer line में हमें कॉल कर सकते हैं, अपने मैसेजेस हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। And we would love to pray for you, love to pray for you as a family.
और दोस्तों, हमारा नंबर है double nine one zero four zero one zero one zero. साथ ही अगर आप काउंसलिंग चाहते हैं अपनी स्ट्रगल्स के बीच, तो क्यों ना आप अपने लिए फ्री काउंसलिंग स्लॉट बुक करें और ऐसा करने के लिए आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और हमारा एड्रेस है C B N India dot O R G slash C B N special offers.
दोस्तों, अब समय छोटे से ब्रेक का, जो ब्रेक से लौट कर आएंगे तो हम आपके लिए, आपके बच्चों के लिए, आपके परिवार के लिए प्रार्थना करने वाले हैं। तो कहीं जाइएगा नहीं, हमारे साथ बने रहिए।
Did you know Superbook India is online as well? You can find us on Facebook, Instagram, and YouTube. We have Bible adventures, life lessons,
और भी कुछ है जो अय्यूब ने मुझे सिखाया है। मुझे पता है कि मेरे उद्धारक जीवित हैं और अंत में वे इसी धरती पर खड़े होंगे।
trivias, quiz, and a whole lot more, especially for you. So make sure you follow us there.
Welcome back दोस्तों, आज Ek Nayee Zindagi प्रोग्राम में हम हम एक खास एपिसोड आपके लिए लेकर आए हैं। We are celebrating Valentine's Day, celebrating love. और आज के इस अवसर पर जब सब लोग एक दूसरे से कह रहे हैं I love you, we want to tell you that God loves you.
बिल्कुल दोस्तों, लोग एक दूसरे को फूल देते हैं, गुलाब देते हैं रिबेका, एक दूसरे को हार्ट शेप बलून देते हैं, चॉकलेट्स देते हैं।
हाँ, चॉकलेट्स देते हैं।
लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं परमेश्वर ने प्रेम के निशानी के तौर पर हमें क्या दिया है? अपना इकलौता पुत्र यीशु मसीह इसलिए आया कि हम जाने कि परमेश्वर हमसे कितना प्रेम करता है। So please remember, God loves you. दोस्तों, ये समय हम प्रार्थना करने वाले हैं। प्रार्थना करेंगे खासकर प्रेम के लिए, क्योंकि आज हम प्रेम के ऊपर बात कर रहे हैं। हो सकता है शायद आप प्रेम ठीक से जाने नहीं हैं, आपको बचपन में किसी ने प्यार नहीं किया, शायद आप अपने माता पिता के प्रेम से वंचित थे, शायद आपके घर में ऐसा माहौल था जहां प्रेम के बजाय नफरत और दूरी ज्यादा दिखाई पड़ती थी। लेकिन आज हम प्रार्थना करने वाले हैं कि उन बंधनों को परमेश्वर तोड़ेगा और प्रेम से प्रेम से परमेश्वर आपको, आपके दिल को, आपके परिवार को और आपके बच्चों को भरेगा। आइए दोस्तों, आइए मिलकर प्रार्थना करते हैं। स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद कि वचन कहता है तू प्रेम है। ये सच है प्रभु, हमने तेरे प्रेम को जाना है, महसूस किया है, देखा है प्रभु। तूने अपने प्रेम को हम पर उंडेला है, जैसे रोमियो में लिखा है, हमारे दिलों को पवित्र आत्मा ने अपने प्रेम से भरा है। प्रभु, आज अगर हम किसी को क्षमा कर पाते हैं वो इसलिए क्योंकि तूने हमें क्षमा किया है। आज किसी को हम अपना पाते हैं वो इसलिए प्रभु क्योंकि तूने हमें अपनाया है। आज हम किसी को प्रेम दिखा पाते हैं वो इसलिए क्योंकि हमने तेरे प्रेम को चखा और जाना है। प्रभु, हमारी प्रार्थना है हर एक हमारे प्रिय दर्शकों के लिए, खासकर उनके लिए जो प्रेम से वंचित रहे हैं, जिन्होंने अपने जीवन में बहुत नफरत देखा है, प्रेम देखा नहीं है, वो तेरे प्रेम को जाने प्रभु, वो तेरे प्रेम को अपनाए, उनके दिलों में, उनके जीवनों में, उनके परिवारों में प्रेम आए। ये प्रार्थना हम करते हैं प्रभु, तेरा सामर्थ्य प्रेम हर कोई चखे। खासकर बच्चों के लिए हम प्रार्थना करते हैं प्रभु कि माता पिता को मदद कर कि वो प्रेम की भाषा, वो लव लैंग्वेज बच्चों से बात कर पाए और बच्चों को दिखा पाए। ये प्रार्थना हम यीशु मसीह के प्रेमी नाम में करते हैं, आमेन, आमेन।
आमीन।
दोस्तों, माता पिता होने के नाते हमें ये सौभाग्य मिला है कि हम अपने बच्चों से प्रेम की परिभाषा कर सकते हैं।
जी, और आइए दोस्तों, इस समय हम देखें कि परमेश्वर का जीवित वचन परमेश्वर के प्रेम के बारे में हमें क्या बताता है। दोस्तों, ये वचन हमें परमेश्वर के प्रेम के बारे में बता रहा है, बता रहा है कि परमेश्वर का जो प्रेम है वो अनंत काल का प्रेम है, कभी ख़त्म नहीं होने वाला प्रेम, हमेशा का प्रेम। और परमेश्वर हमें अपनी ओर खींचता है, अपनी अनफेलिंग काइंडनेस के साथ वो हमें अपनी ओर खींचता है।
दोस्तों, आज हम प्रेम की बात कर रहे हैं। रिबेका, एक एक तरीका है प्रेम जाहिर करने का। कई लोग कविता के माध्यम से प्रेम जाहिर करते हैं, लिखते हैं, गाते हैं, गुनगुनाते हैं, और ये भी कमाल का माध्यम है।
जी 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 बिल्कुल। और इस समय भी हम एक बहुत ही खूबसूरत कविता सुनेंगे।
ये मेरी ज़िंदगी की कहानी है। मुझको तितलियां पकड़ना पसंद था, मुझे झूले झूलना पसंद था। मैं अलग थी इस दुनिया से, मुझको जुगनू पकड़ना पसंद था। दुनिया के इन रीति रिवाजों से दूर थी मैं। लेकिन ये सब मेरी चंद ख्वाहिशें थी। लेकिन मेरी दुनिया मेरी इन ख्वाहिशों से बहुत दूर थी। मैं अपने आप से भाग रही थी काफ़ी वक्त से। एक टूटी हुई इमारत सी नापाक और बेमानी से घिरी हुई, यही मेरी पहचान थी। खुद को समेटती थी रोज़, खुद को इस दलदल से बचाने की जद्दोजहद में लगी रहती थी। लेकिन सच कहूँ तो मैं थक चुकी थी। और फिर मैंने बाइबल में एक ऐसी औरत की कहानी पढ़ी जिसका जीवन बहुत कुछ मेरी ही तरह लगता है। उसका नाम गोमेर था और जो अपने पेशे से एक वैश्या थी। वो अपनी ज़िंदगी में पूरी तरह डूब चुकी थी और अब उसके पास खोने के लिए ना शर्म थी और ना इज्जत। वो एक वैश्या थी और कोई भी उसे नहीं चाहता था। वो लंबे समय से खुद से भाग रही थी।
लेकिन परमेश्वर ने उसके जीवन के लिए कुछ और ही सोचा हुआ था। उसने होशे नाम के एक आदमी से कहा, जाओ उससे शादी करो और उसके पूर्ण होने तक का इंतज़ार ना करो, उससे वैसे ही ले लो जैसी वो है, उसे प्यार करो और उससे बेइंतहा प्यार दो। और जैसे तुम मुझे पाने की कोशिश करते हो वैसे उसे तुम भी अपनाओ। जब वो तुमसे कतराए तब भी तुम उसे पाने की कोशिश करना जैसे मैंने तुम्हें अपनाया था। और जब वह अपनी ज़िंदगी में वापस चली जाए जहाँ से तुमने उसे बचाया था, तब तुम उसे वापस पाने के लिए जाना और दाम देकर फिर से ले आना। उसके लिए जितनी भी कीमत चुकानी पड़े उसे ज़रूर चुकाना, और जैसे मैंने तुम्हारे लिए चुकाई थी। ज़रूर वो सोचेगी कि वो इस प्यार के काबिल नहीं, पर उसे इस बात का एहसास दिलाना कि वो इस प्यार के काबिल हमेशा से थी। ये कहना झूठ नहीं होगा कि मैं भी गोमेर की तरह ही थी। मुझे याद है कि मैं अपने पापों में डूबी हुई थी, शर्म से भरी हुई। मुझे याद है मेरे आंसुओं के बीच मुझे बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं दिखाई देता था। मुझे याद है कि मुझ में जीने की कोई इच्छा नहीं थी। कभी महसूस ही नहीं हुआ कि मैं भी इस प्यार के काबिल थी। ये मुझसे भी कोई बेइंतहा मोहब्बत कर सकता है। गोमेर की तरह ही महसूस करती थी, इस्तेमाल की हुई और छोड़ी हुई। और मुझे पता है कि मेरे जैसे यहाँ और भी हैं जो लंबे समय से अपने आप से भाग रहे हैं, सिर्फ सच्चे प्यार के लिए भाग रहे हैं। हम सब लंबे समय से भाग रहे हैं, लेकिन इस सब के बीच परमेश्वर ने आपको देखा है और वो कहते हैं, मैं तुम्हारे पीछे तुम्हारे जीवन भर पीछा कर रहा हूँ, इस उम्मीद में कि मैं तुम्हें पा सकूँगा, इस उम्मीद में कि मैं तुम्हें पकड़ सकूँगा, ताकि मैं तुम्हें रोक कर ये कह सकूँ मैं तुमसे प्यार करता हूँ और भागना बंद करो, तुम मेरी हो। जैसे होशे ने गोमेर से मोहब्बत करी, वैसे ही साफ दिल से मैं तुम्हें अपनाने की कोशिश कर रहा हूँ। जब तुम मुझे छोड़ दोगी तब भी मैं तुम्हारे पीछे आऊँगा। जब तुम उस जीवन में वापस जाओगी जिससे मैंने तुम्हें बचाया था, मैं फिर आऊँगा तुम्हें वापस लाने के लिए। तुम वही हो जिसके लिए मैंने अपने बेटे यीशु मसीह को मरने के लिए भेजा। मेरे पास वापस आ जाओ और अपने आप से और मुझसे भागना बंद करो। मैं तुम्हें अपने अनुग्रह से घेरे रहूंगा। मेरा प्यार इतना भला है जो तुम्हारी सोच से भी बाहर है। मेरा प्यार तुम्हारे अतीत को मिटा देगा ताकि इसकी झलक तुम्हारी यादों में भी ना रहे। मैं अभी भी तुमसे प्यार करता हूँ और हमेशा प्यार करता रहूँगा।
और इन सब के बाद मैंने परमेश्वर को अपनी ज़िंदगी सौंप दी और उसने मुझे अपने प्यार से पूरी तरह घेर लिया। और मैंने उस खुदा से बोला कि हाँ खुदा, मुझे अपने दिल में बसा ले। हाँ परमेश्वर, मुझे अपने ओर खींच ले। हाँ प्रभु, आपके प्यार की शरण में मुझे ले ले।
वाकई दुनिया में अलग अलग परिभाषाएं हैं प्रेम की, लेकिन हम जानते हैं कि परमेश्वर हमसे हर समय प्रेम करते हैं। चाहे हम परमेश्वर के सामने इतने कमज़ोर पड़ जाते हैं, फिर भी वो हमसे प्रेम करते हैं।
बिल्कुल सच है दोस्तों, परमेश्वर ने हमसे प्रेम किया है और इसका सबूत है यीशु और उसके क्रूस पर दिखाया गया प्यार।
जी दोस्तों, और अगर आज के प्रोग्राम ने आपको इंकरेज किया है, आपको आशीषित किया है, और अगर आप इसे अपने फ्रेंड्स, फैमिली या लव्ड वंस के साथ शेयर करना चाहते हैं, उन्हें आप परमेश्वर के प्रेम के बारे में बताना चाहते हैं, तो क्यों ना आप हमारे C B N India YouTube channel पर जाएं और इस एपिसोड के लिंक को आप अपने friends, family and loved ones के साथ ज़रूर शेयर करें। और समय है कि हम लेंगे आपसे इजाज़त। आशा करते हैं कि आज के प्रोग्राम से आपने इंकरेजमेंट पाई है और आपने जाना है that God is love, He is the source of all love. और कल आपसे फिर मुलाकात करेंगे, parenting सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। And until then, have a lovely blessed day celebrating God's love with your family. नमस्कार and God bless you.
Yes, God loves you, we love you friends. Take care, see you tomorrow.